काफी लंबे संघर्ष के बाद आइनेक्स मीडिया केस में पूर्ग रह्मंतरी पिछ दम्रम को सोफरिम कोट से जमानत मिल ही गई सीबी आई के केस में पिछ दम्रम को एक लाके नीजी मुचलाके पर जमानत मिली है पर अभी पी जुदम्रम को 24 अक्टूबर तक एडी की कस्टेडी में ही रहना होगा अई जानतेस रिपोर्ट के जरीए तमाम जानकारी सुप्रीम कूट में CBI की तरफ से दर्श किये गए आयनेक्स मीडिया फ्रश्ट वचार मामले में पुर्व वितमंत्री पी जुदम्रम को जमानत दे दी है लेकिन जुदम्रम आयनेक्स मीडिया मामले में 24 अक्टूबर तक एडी कस्टडी में रहेंगे CBI कोट ने आयनेक्स मीडिया मामले में सुमवार को जुदम्रम के खिलाफ चार्शीट का संग्यान लिया था कोट ने पुर्व वितमंत्री को 24 ओक्टूबर को पेश होने का अदेश दिया है अदालत ने इसके अलावा आरोप पत्र में नामित सभी आरोपियों के खिलाब समझ जारी किया है हाला कि उनकी पेशी की तारीक का एलान बाद में किया जाएगा आयनेक्स मीडिया केस में कब कब क्या हुआ 2007 विदेश से 305 करोड रुपे में आनियमित्ता कारों FIPV की मंजूरी हासिल करने में आनियमित्ता कारों 15 मई 2017 को CBI ने प्रात्मिक की दर्श की 2018 में ED ने धन शोधन का मामना दर्श किया CBI ने पूस्ताश के लिए वरिष्ट कॉंग्रेस नेता पी जुदंबरम को समन किया 30 मई को चिदंबरम ने दिल्ली हाई कोट में याचिका धायर की CBI ने दर्ज प्रस्टवचार की मामने में अगरिंग जमानत का अनुरोद किया 25 जुदंबरम के अगरिंग जमानत याचिका पर अपना फैसला सुरक्षित रखा 20 अगस्त को हाई कोट ने चिदंबरम की अगरिंग जमानत की याचिका ठुकराई पूर्व केंद्री मंत्री पीचुदंबरम को सुप्रीम कोट का दर्वाजा खटखटाने के लिए गिरफतारी से अंत्रिम राखत देने से भी इंकार कर दिया 21 अगस्त को सीबियाई ने पूर्व वित्त मंत्री पीचुदंबरम को राथ को गिरफतार किया वेरहाल अब देखना होगा कि पीचुदंबरम की दिपावली जेल में बीतेगी या बाहर दरस अलीडी अगले साथ दिनों के लिए हिरासत बढ़ाने की मांग कर सकती है अगर तीन दिनों के लिए हिरासत बढ़ाई जाएगी तो चिदंबरम को दिवाली जेल में मनानी होगी यूरो रिपोर्ट खबरे अभी तक अजया प्राइब प्राइब एजया जेल में मनानी होगी